नमश्कार दोस्तो आज के ताजा मौसम समाचार की वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तो अगर आप भी रोजाना इसी तरह मौसम का ताजा हाल पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथी अपने राजे जीले गाउं का ताजा मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट पे अपने राजे जीले गाउं का नम जरूर लेखे 24 गंटों के दोरन गिल्गित बाल्टिस्तान मुझफराबाद लद्धाक हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में हलकी से मध्यम बारश और बरवारी हो सकती हैं उत्राखंट सिक्किम और अवनाचल प्रदेश में एक दू स्थान पर हलकी बारश और हिमपाथ है 6 मार्श को राजिस्तान में हलकी बारश और आंधी आ सकती है राजिस्तान के कई हिस्सों पश्ची में मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों और मध्य माराश्र के हिस्सों उत्री मराटवाड़ा और विधर्प में बारश और आंधी की गतिविदेश शुरू हो सकती है गुज मौसम विभाग ने बताया है कि अगले 5 दिनों के दोरां पहाडी शित्रों में हलकी बाईश और बरबारी हो सकती है आईमडी के मुताबिक जम्मु कश्मिर हिमाचल प्रदेश और उत्रागंड में अगले 5 दिनों के दोरां हलकी परबारी और बारिश कुछ स्थानों पर देखने को में सकती है वही देली एंस्यार में अगले 5 दिनों के दोरां मौसम में शुष्क रहने की संभाबना है इसके अलावा राजधानी में 3 दिन के दोरां हवा की गती तेज रहेगी अनुमान है कि हवा की गती 20 से 30 किलो मेटर प्रती घंडे के तक की रह सकती है इसकी दिशा उत्री पश्ची में रहने की संभाबना है शनिवार को अंशिक रूप से बादल बिछाए रहेंगे मौसम विभाग की अनुसार अगले 5 दिनों के दुरां उतर पदेश पजाब हर्याना समेथ कई रजजवे मौशम सुस्क रहेगा आला कि पश्ची मेराजिस्तान में अगली 4 दिनों के दुरां हलकी बारिश दर्श की जा सकती है इसके लगवा महराश्र, गुजरात और मध्य प्रदेश के कुछ स्थानू पर रविवार को हलकी बारिश की आएमडी ने संभाबना जदाई वही मौसम विफाग ने दक्षिन भार्द के राज्य को लेकर बताया है कि करनाटक में तापमान बढ़ेगा आज भी करनाटक में गिरिश लहर की स्थिती के जारी रहने की संभाबना है साथी उत्री केल के कई सिलो में अगली कुछ दिन तक तापमान में पठोत्री दर्च की जाएगी तो दोस्तों आज की मौसम समाचार की वीडियो में बस इतना ही ऐसी तमाम मौसम समाचार अपने मौबाइल तो फ्री में पाने के लिए आप हमारी चैनल को सब्स्क्राइब करें साथी वीडियो को लाइक करने ना भूले धन्यबाद